नमस्कार दोस्तों आपका हमारे चैनल प्रदीप पॉल्टी में स्वागत है हमारी चिक्स आ चुके हैं यह हमारी 28 वी लाट है आप देख रहे हैं यह ठंडियों की लाट है और इसमें कुछ चिक्स बीक भी आये हैं आप देख रहे हैं यह चिक्स बीक है और जो बीक बर्ड होते हैं वो मर ही जाते हैं हमने इस लाट में दो भठियां जला रखी हैं जिससे टेंपरेचर मेंटेन होता है आज हमारे चिक्स का तीसरा दिन है और आज हमने इन्हें कॉस बैक दिया है जो बर्ड की इम्म्यून्टी को बूश्ट करता है कल आमने इन्हें एंटिबाइटिक दिया था यह हमारे लगभग 35-40 mortality हो चुकी है जो वीक बर्ड थी वो मर चुके हैं लगभग थंडियों में टंप्रेचर का बहुत ध्यान रखना पड़ता है नहीं तो बच्चे एक के उपर एक हो कर मर जाते हैं और इसमें बूडिंग बनाए गई है जिसको चारों और से पैक किया गया है आप देख सकते हैं ताकि बाहर से भी हवा ना आए बाहर की हवा लगने से इनमें CRD भी आ सकती है इसलिए इन है अभी हम एक हफ्ते तक लगवग पैक ही रखेंगे दिन में थोड़ा बहुत खोल दिया करेंगे बाकी रात में ये पैक ही रहेंगे क्योंकि रात में टेमप्रेचर बहुत डाउन होता है जब टेमप्रेचर सही रहता है तो बड्स टहलते रहते हैं और दाना पानी करते रहते हैं अगर टेमप्रेचर कम हो जाता है तो बड्स इकठे होकर बैढ जाते हैं जाते हैं